संतों का कि कई साधक दस बारह साल से आश्रम में रह रहे हैं, उनमें से कुछ लोगों का वेश परिवर्तन। गुरु जी के शरीर रहता तो हो सकता है पहले हो गया होता, लेकिन संतों का था कि कई वर्ष हो गए हैं तो उनका हो जाए। उनमें से करमचंद, दोनों का नाम है लेते हैं, वो सब आते चले यहाँ पर। करमचंद, देवेंद्र, अरविंद, चेतन, चंद्रशेखर, सुरेश, कई लोग है मुझे नाम मालूम नहीं है। भूपेंद्र, रोशन, और आकर बैठते चले जाओ तब ख्याल होगा। और दो साधकों का ब्रह्मचारी वेश, सुधीर और अरविंद बी। सुधीर को भी दो साल हो रहा है, अरविंद को डेढ़ साल से ज़्यादा। उन्होंने बुलाया ना, अरविंद और सुधीर, तुम उधर बैठना, इधर बैठना करना, क्या क्या करना बताते जाओ, मुझे कुछ पता नहीं है। राम तुम बहुतों को साधु वेद दिलवाए हो, आप बताओ क्या क्या करना है। गुरु जी दिलाए तो, तो जानते थे, कहते कहते क्या करना होता है। बड़े कपड़ा देने के बाद नाम बताएं कि पता नहीं। वेश परिवर्तन एक औपचारिक रस्म है, क्योंकि साधु वेश में, साधु व्यवहार के माने पर वेश परिवर्तन भी होता है और बहुतों का नाम परिवर्तन भी हो जाता है, एक संस्कार है। मुख्य बात है साधना और वैराग्य। और इसमें सेवा, स्वाध्याय, सत्संग और समाधि, ये हम लोगों के लिए जहाँ कहीं भी रहें मुख्य कर्तव्य है, क्योंकि इन्हीं के बल पर ही, इसी मार्ग पर चल कर के ही हम लोग अपने कल्याण मार्ग में चल सकते हैं।
सेवा के प्रति निष्ठा हो, सेवा से चित्त शुद्ध होता है, ये गुरुदेव जी का सूत्र ही है। सेवा से चित्त शुद्ध होता है और सेवा से जब चित्त शुद्ध होकर के मज जाता है, तब स्वाध्याय द्वारा ज्ञान की प्राप्ति होती है। जितना स्वाध्याय करेंगे उतना ज्ञान बढ़ता जाएगा, समझ बढ़ती जाएगी और सत्संग से उस ज्ञान और समझ की पुष्टि होती है। स्वाध्याय से तो ज्ञान मिलता है, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन उस ज्ञान की पुष्टि सत्संग से ही होती है। केवल स्वाध्याय करते रहें और सत्संग न करें तो मात्र वो पढ़ा हुआ ज्ञान मन में बराबर बैठेगा नहीं। उसके लिए सत्संग की आवश्यकता है। सत्संग में जितनी रुचि होगी, पढ़ा हुआ सुना हुआ ज्ञान उतना और पुष्ट होता चला जाएगा। तो स्वाध्याय और सत्संग द्वारा जो ज्ञान मिला, उस ज्ञान का प्रयोग साधना में होता है। ज्ञान तो मिल गया, जानकारी तो मिल गई, लेकिन साधना नहीं किए तो प्रयोग में नहीं उतरा तो ज्ञान काम नहीं आएगा। साधना, ध्यान, समाधि में ही उसका प्रयोग है और उसकी सार्थकता है जब मन निर्मल और स्वच्छ होता चला जाए। साधुवेश मृतक का वेश माना। कोई आदमी के शरीर छूट जाता है तो उसे एक कोरा कपड़ा, कोरा कपड़ा मतलब बिना धुला हुआ कपड़ा ओढ़ा दिया जाता है और कौपिन बना दी जाती है। साधु वेश होने पर असला और कौपीन दिए जाते हैं। कोई मृतक का ही चिन्ह है।
इस संबंध में सदगुरु श्री विशाल साहब ने सगुन शतक में जो कहा है वैराग्य लक्षण में, मृतक चिन्ह सो जानिए गुरु कफनी कौपीन। चिता भूमि से ना डिगे जो जग मृत लय लीन। गुरु द्वारा जो कफन, अचला, कौपीन, लंगोटी जो दिए जाते हैं, ये मृतक का चिन्ह है। और मृतक चिता भूमि से डिगता नहीं है। मुर्दे को चिता पर लेटा दो। तो घबराता नहीं, चिल्लाता नहीं है कि हाय मेरे ये अंग जल रहे हैं, मेरे ये अंग जल रहे हैं। निश्चेष्ट वह पड़ा रहता है, उसे भागता नहीं है। मुर्दा हो गया। ऐसे ही ये साधु वेश भी मानो एक मरना है। चाहे जितनी भी तकलीफ़ आए, चाहे जैसी भी प्रतिकूलता आए, साधु मार्ग से, साधना मार्ग से जरा भी विचलित नहीं होना है। इसी में हम लोगों का कल्याण है। साहब ने आगे कहा है, वहाँ देह चली जीव चला, यहाँ जगत मन त्याग, सबसे रहे उदास है मोक्ष पंथ में लाग। संसार में तो कोई आदमी मर गया तो क्या हुआ? जीव शरीर को छोड़कर के चला गया। शरीर अब मुर्दा हो गया, सड़ जाना है। यहाँ पर क्या करना है? जगत मन त्याग, मन से जगत की वासना का त्याग कर देना है। बाहर से जगत का त्याग नहीं किया जा सकता। सबसे बड़ा जगत, सबसे बड़ा संसार तो हमारा शरीर ही है। और शरीर रहते तक बाहर के संसार का कोई पूरा त्याग कैसे कर सकता है? मन से संसार का त्याग करना है। और मन से संसार का त्याग करने का अर्थ क्या है? संसार की वासना का त्याग कर देना। जिसने भी संसार की वासना का त्याग कर दिया, मानव संसार में रहते हुए भी मुक्त है, सब समय मुक्त है। सबसे रहे उदास है मोक्ष पंथ में लाभ। सदगुरु कहते हैं, जगत की वासना का त्याग कर दिए, इसका अर्थ क्या, इसकी पहचान क्या है? सबसे उदास रहना। सबसे उदास रहना मतलब भोगों से उदास रहना।
इस प्रकार से खाने के मिले, ऐसे पहनने के मिले, रहने की जगह मिले, ऐसी पूजा मिले, ऐसा सम्मान मिले, ऐसा मेरा स्वागत सत्कार हो। मन और इंद्रियों के जो भी भोग हैं, उनसे लापरवाह, उदास, अगर्ज, चाहना रहित हो जाना और मोक्ष पंथ में अपने कल्याण मार्ग में एक रस लगे रहना। इसी के लिए हम लोग आए भी हैं, हमारा उद्देश्य यही है। जिस किसी प्रकार से भवबंधन का नाश हो, वही काम हमको करना है। यदवा तदवा छत्ती पुरुषार्थ कहा गया है। जिस किसी प्रकार से भवबंधन का उच्छेद कर देना, यही जीव मात्र का वास्तविक पुरुषार्थ है। और इसी के लिए साधना मार्ग है। सदगुरु ने आगे कहा है, जग वैराग्य अमूल्य है, जाहि प्राप्त सब धूर। गुरु दया निज भाग्यवश गहे कोई बरसूर। संसार में सबसे अमूल्य क्या है? संसार दृष्टि से तो बहुत कुछ अमूल्य है, लेकिन जिनको हम अमूल्य मानते हैं, मूल्यवान चीजें, कल्याण की दृष्टि से वो बिल्कुल निरर्थक, उसकी कोई कीमत नहीं है साधना मार्ग में। सर्वाधिक मूल्यवान है वैराग्य। और वैराग्य का अर्थ, सीधा अर्थ कहें तो गुरु जी के शब्दों में अनासक्त, निष्कामता ही वैराग्य है। दूसरे ढंग से कहें तो पर की आसक्ति का त्याग। अभी बात आई थी कि पर का उपयोग जीवन पर्यंत करना है, उससे हम बच नहीं सकते, लेकिन कहीं भी किसी भी पर में अपने अलावा जो कुछ सब पर ही है, उसमें कहीं भी हमारा मन आसक्त न हो। आसक्तहीनता, अनासक्त, यही वैराग की पहचान है। और ये साधारण बात नहीं है। करते करते धीरे धीरे तब ये बात आती है, तब दशा आती है। और जिन्होंने ये साखियां कही है, वे इस दशा में जी करके, रह करके, अनुभव करके साखियां कही है।
ये साखी अनुभव से निकली हुई है। जग वैराग्य अमूल्य है। संसार में वैराग्य सबसे अमूल्य, जाही प्राप्ति सब धूर, जिसके मिल जाने पर सब कुछ धूल के समान निस्सार हो गया। सार है तो केवल वैराग्य। बिना वैराग्य के अपने आप से मुलाकात नहीं हो सकती है। अपने में जोड़ना है तो पर से तो वैराग्य चाहिए ही चाहिए। एक ही काम हम लोगों को करना है, पर से विरक्ति और स्व में अनुरक्ति, बस हमारा काम बन गया। लेकिन स्व में अनुरक्ति तब तक नहीं हो सकती जब तक पर से विरक्ति ना हो। कहें कि हम स्व में अनुरक्त हो जाएं, तब पर में से विरक्ति हो जाएगी, ऐसा नहीं होगा। पर से विरक्ति के पश्चात ही स्व में अनुरक्ति होगी। और पर जिसको छोड़ना हमारे लिए बहुत कठिन जान पड़ता है, अंत में वो छूटना ही छूटना है। चाहे हम पहले मन से छोड़ दें या अंत में विवश होकर शरीर छूटने पर छूट जाए, छूटना तो है ही। जा ही प्राप्ति सब धूर, जिसके मिल जाने पर सब कुछ धूल के समान तुच्छ हो जाता है। बाहर की जो भी चीजें हमें आकर्षित जान पड़ती हैं, आकर्षक जान पड़ती हैं, वो अंत में है क्या? धूल। मिट्टी, पानी, आग, हवा का संव्यूहन है। कोई भी चीज ले लो, संसार में जो सबसे मूल्यवान माना जाता है वो भी क्या है? जड़ तत्वों का मेल। अंत में से धूल होना ही होना है। जब तक यह बात समझ में नहीं आएगी तब तक उधर से वैराग नहीं हो सकता है। कहीं भी हम आकर्षित हो रहे हैं, इसका मतलब यह है कि उसकी कीमत, उसका मूल्य भी हमारे मन में अंकित है। जिस चीज का मूल्य आंकना मन बंद कर देता है, जिस चीज की कोई कीमत हमारे मन में नहीं रह जाती, उससे अपने आप वैराग हो जाता है। उसका ख्याल भी नहीं होता कि वो चीज है भी कि नहीं है।
यही भाव सदैव हम लोगों को अपने मन में बना करके रखना है। गुरुजनों की कृपा हुई, उनकी प्रेरणा मिली, इस मार्ग में आ गए। अब जो मार्ग में आए हैं, उसी मार्ग में हम एक रस चलना है। एक ही उद्देश्य लेकर के हम लोग इस मार्ग में आए हुए केवल आत्मकल्याण, और कोई उद्देश्य नहीं है। लेखक बनना, प्रवक्ता बनना, व्यवस्थापक बनना, गुरु बनना, महंत बनना, प्रचारक बनना, ये कोई उद्देश्य लेकर के नहीं आए हैं हम लोग। एक ही उद्देश्य लेकर के आए हैं कि गुरु की चरण में जाकर के सेवा, भक्ति, साधना करते हुए कल्याण का काम करना है। उस, उसी उद्देश्य को ही सब समय सामने रखना है। वो उद्देश्य भूल जाता है तो सब कुछ गड़बड़ा जाता है। वह उद्देश्य सामने रहेगा तो सब कुछ ठीक होता चला जाएगा। कभी भूल हो गई, फिर ख्याल आ गया, फिर चेत हो जाएगा, फिर सावधानी हो जाएगी। हम क्यों इस मार्ग में आए? बस इसी का हमें ख्याल रखना है। जब ये ख्याल रहेगा ना तो अपने आप का, अपने आत्मा की स्मरण बराबर होता रहेगा। जब ये ख्याल रहेगा तो बाहर कहीं आकर्षण नहीं होगा, फिर भूलने भटकने की गुंजाइश नहीं रहेगी। समय न खोवे आपने मुख्य काज को ढील। मुख्य काज क्या है? वैराग्य। कल्याण का काम मुख्य काम है। और इसको ढीला कर दिए तो समय बर्बाद जाएगा। इसलिए इस काम में ढिलाई न करें। इस काम में ढिलाई किए तो फिर होगा क्या? निज पर मन के फंद बहु पचे न तीन में। निज और पर दोनों के मन के तमाम फंदे हैं। अपने ही मन का कितना फंदा है, अपना ही मन कितनी चालबाजी करता रहता है, इसका अनुभव किसको नहीं होगा, सबको है। और फिर पर का मन, जिसे हम अपना संगी कहते हैं, साथी कहते हैं, मित्र कहते हैं, सहयोगी कहते हैं, प्रेमी कहते हैं, उनका मन है। सोचते हैं कि ये इतने दिन के हमारे मित्र हैं, हमारा ऐसा सहयोगी है, इनके साथ रहने पर हमें ऐसी ऐसी सुविधा मिलती है, इनकी बात नहीं मानूँगा तो साथ छोड़ देगा तो क्या होगा। बस उनकी बात के चक्कर में पड़ते चले गए और अपना काम छूटता चला गया।
कब तक दूसरों को हम खुश करते रहेंगे? इसका मतलब ये नहीं है कि किसी से यहाँ द्वेष करना। खुश तो सबको करना है व्यवहार में, लेकिन दूसरे के मन की पूर्ति कर करके खुश रखेंगे ताकि वो हमारा साथ बने रहे, हमारा स्वार्थ पूरा होता रहे। बस ये दूसरे के मन में मिल गया फिर तो। साहब कहते हैं, अपने और दूसरे के मन के तमाम फंदे हैं, उनमें मिले ना, उनमें मिल करके पचे ना। मुख्य काम अपना बैराग। समय थोड़ा है, वो भी निरंतर भागा जा रहा है। जीवन की अवधि कितनी है हम कुछ नहीं बता सकते। अभी निरंतर समय भागा जा रहा है। जीवन का समय पूरा होने के पहले हम लोगों को अपना काम पूरा कर लेना है, क्योंकि इसी के लिए इस मार्ग में हम लोग आए हैं। तो साधु वेश मृतक का वेश कफन है। तो कफन तो हम लोग ओढ़ लेते हैं, लेकिन बाहर से कफन ओढ़ करके भी अंदर से मर नहीं पाते। जीता रह जाता हमारा अहंकार, जीता रह जाता है हमारा मन, जीती रह जाती है मन की वासनाएँ। इसीलिए गुरुजी ने कहा है, तुम मृत्यु की कफनी लिया पर हाय क्यों मरता नहीं। मृत्यु की कफनी तो ले लिए, मुर्दे का कपड़ा तो पहन लिए, लेकिन मरा नहीं। कामनाएँ वैसी की वैसी, वासनाएँ वैसी की वैसी, मन की ललक हविष वैसी की वैसी, अहंकार वैसा का वैसा, कहाँ मर रहे हैं? मरना है। तन तो सभी का मर रहा, मन मारना है वीरपन। इसी छंद की पंक्ति है। तन तो मर ही रहा, रोज रोज मर रहा है। मन को मार लेना, मन को अनासक्त, निष्प्रिय, निष्काम बना लेना, यही वीरता है। और इसी वीरता को धारण करके, इसी वीरता के पथ पर चल करके हम लोग अपना कल्याण का काम कर सकते हैं। इन बातों पर ध्यान देना है। और फिर गुरु जी से, संतों से सारी बातें सुनी जा चुकी है अनेक बार। बहुत सुनना नहीं है, बहुत कहना नहीं है, जीवन में हम लोगों को उसका प्रयोग करना है। वेश परिवर्तन में प्राय नाम भी परिवर्तित हो जाता है, कुछ लोग नाम परिवर्तित नहीं होता।
नाम तो एक खास पहचान के लिए होता है, लेकिन उसे संस्कार भी बदलता है। गुरु जी ने कहा था कि करमचंद को मुझे करमचंद ही रखना है, इसलिए करमचंद का नाम करमचंद ही रहेगा, बस आगे पीछे आगे दास जुड़ जाएगा, करमचंद दास। अरविंद्र के लिए गुरु जी ने कहा था नाम अरविंद है, तो गुरु जी ने कहा था कि अरविंद को करना है अरविंद्र, तो अरविंद का नाम अरविंद्र दास। चेतन का नाम बदला हुआ है ही गुरु जी का, घर का नाम कुछ और था, तो यहाँ इस मार्ग में आए तो गुरु जी ने चेत, इनका नाम बदल कर चेतन कर दिया था। अब चेतन को भी क्या बदलना, वो तो बदल नहीं सकता है। तो, तो चेतन का चेतन रहेगा चेतन दास। भूपेंद्र इस नाम से गुरु जी के पहले नाम में इंद्र लगाने की परिपाटी चलाई थी, तो उसी हिसाब परिपाटी से भूपेंद्र भूपेंद्र ही है। देवेंद्र भी देवेंद्र भी है, देवेंद्र और हैं, देवेंद्र प्रथम देवेंद्र द्वितीय हो जाएगा, देवेंद्र को देवेंद्र ही है। चंद्रशेखर का नाम मुनिंद्र दास और रोशन का नाम गुणेंद्र दास है। सुरेश का नाम पुष्पेंद्र दास। बस ये तीन का नाम बदले, बाकी का नाम वैसे हैं। और सुधीर अरविंद तो भी वैसे रहेंगे, जब होगा तब वही देखा जाएगा, तो खाली ब्रह्मचारी ऐसे न का बस। <coughs> हैं? हैं? अरविंद का नाम बदल दें? हैं? हाँ। अरविंद का नाम फिर क्या नाम रखें अभी? गुरु जी ने नाम बदला था हमारे कुछ साथियों का, उनमें से कुछ लोग नहीं रह गए, शरीर छूट गया है, उन्हीं में से एक, एक नाम डाल देते हैं, उन्हीं के नाम कर देते हैं जयेंद्र कर देते हैं।
करो विराग धरो मन दृढ़ता। करो विराग धरो मन दृढ़ता करो विराग। ते दुख को तुम सुख ही विचारो ते ही दुख को तुम सुख ही विचारो। हो या विराग जाओ न विधि बनता, करो विराग धरो मन दृढ़ता करो विराग। मन दृढ़ता करो विराग। परम विराग मन ही बस करी कै। परम विराग मन ही बस करी के। ही कठोर विषय नहीं लसता, करो विराग धर मन दृढ़ता करो विराग। हिय कठोर विषय नहीं लसता, करो विराग धरो मन दृढ़ता करो विराग। तन सुख चाहो न मन बसी भर मो तन सुख चाहो न मन बसी भर मो भय बसी कबहु न निजहित तजता करो विराग धर मन दृढ़ता करो विराग। भय बस कबहु न निजहित तजता करो विराग धरो मन दृढ़ता करो विराग। विघ्न हो सो सहो काज लखी विघ्न होय सो सहो काज लखी। परो न फंद जगत जीव छलता करो विराग। परो न फंद जगत जीव छलता करो विराग धरो मन दृढ़ता करो विराग। है सब भोल बेबस मन गरजी हैं सब भूल विबस मन गरजी। धर्म अधर्म ज्ञान नहीं जनता करो विराग। धर्म अधर्म ज्ञान नहीं जनता करो विराग। धरो मन दृढ़ता करो विराग। धरो मन दृढ़ता है कोई अपन तुम्हारन जग में है कोई अपन तुम्हारन जग में है कोई अपन तुम्हारन जग में। तेहि ते सजग चलाओ मग लखता करो विराग धरो मन दृढ़ता करो विराग। तेहि ते सजग चलाओ मग लखता करो विराग धरो मन दृढ़ता करो विराग। राग तजन पुरुषार्थ करो तुम राग तजन पुरुषार्थ करो तुम। प्रारब्ध भोग में दुख सुख टलता करो विराग। प्रारब्ध भोग में दुख सुख टलता करो विराग धरो मन दृढ़ता।
ओ विराग धरो मन दृढ़ता करो विराग। छोड़ को कर्तव्य भय नहीं कालहूँ, छोड़ को कर्तव्य भय नहीं कालहूँ। निर्भय काज करो तुम सतता करो विराग। निर्भय काज करो तुम सतता करो विराग। धरो मन दृढ़ता करो विराग। धरो मन दृढ़ता करो विराग। दुख सुख कर्म निजहि से होवे, दुख सुख कर्म निजहि से होवे। और न जीवन जड़ कोई लगता करो विराग। और न जीवन जड़ कोई लगता करो विराग। धरो मन दृढ़ता करो विराग। याते अभय स्वतंत्र सजग निज, याते अभय स्वतंत्र सहज निज। करो समर अज्ञान से हटता करो विराग। करो समर अज्ञान से हटता करो विराग। धरो मन दृढ़ता करो विराग। धरो मन दृढ़ता करो विराग। काल अज्ञान तो छूट जाए सब फिक्र परिश्रम, छूट जाए सब फिक्र परिश्रम। भय दुख बहुरी का बहु नहीं मिलता करो विराग। भय दुख बहुरी का बहु नहीं मिलता करो विराग। धरो मन दृढ़ता करो विराग। राग द्वेष पर तंत्र से छूट, राग द्वेष परतंत्र से छूट, स्वतंत्र स्वरूप आप तब लहता, करो विराग धरो दृढ़ता करो विराग। जन्म मरण दुख खान न बिनशय, जन्म मरण दुख खान न बिनशय। अचल अमर पद फलता करो विराग, अचल अमर पद फलता करो विराग। धरो मन दृढ़ता करो विराग। गुरुदेव शत गुरु मुक्तिदाता, ते धूप दीप लय पूजिए। बाल चंदन पुष्प चरणों हार गल मह दीजिए। कर जोर करूँ मैं स्तुति, गुरु तारण तरन दयाल हो। क्षमा करो अपराध साहिब, दीन जीवन बाल हो। आप पारख रूप साहिब जानते सब माँ की। मैं अधम कर्मी जीव सत गुरु नाहि हो कछु लायक। गुरु करता मैं बीनते, प्रभु सुनिए जो दीन नाथ की। अधमोधार भव भयहारन जीवन करत सनाथ की। जगत स्वामी अजीत साहेब परख गुण को गई दया क्षमा दे। हो जिन में आपको सो लही सके। मोम सद गुण नाहि साहेब परख गुण को गई सके। दया क्षमा दे हो जिन में आपको सो लही सके। मोम सद गुण नाहि साहेब परख गुण को गई। बार मैं करत विनती शरण लीजे दास को। शरण शरण मैं शरण कहत बन कछु नाय। जानत हूँ सबके ही सर्वोपरि गुरु माय करुणा निधि है। गतम मंगल करण शुभ आइए। भोले हुए निज दास को चरणों में ले अपनाइए। राग देश ही ग्राहयुत परवाह में बहते हुए निज नाम जज बैठाय के भवधार पार लगाइए। करुणा निधि है स्वागत मम गल करण शुभ आइए। भोले हुए निज दास को चरणों में ले अपनाइए। है पंत नाना जगत में निज निज गुणन को गार है सबका बता कर सार असार विशुद्ध बोध कराइए। करुणा निधि है स्वागतम मंगल करन। शुभ आइए भोले हुए निज दास को चरणों में ले अपनाइए। कामादि खल दल संग है सत मार्ग में। आड़े खड़े गुरु ज्ञान आशि परदान कर तिन मार छार मिलाइए। करुणा निधि है स्वागतम मंगल करण शुभ आइए बोले। निज दास को चरणों में ले अपनाइए। अब दास का यही है बिन गुरु पतित एक निकाल। शरण कोई स्तुति करत निज सेवक अर्पित पात्र पुष्प स्वीकारिये। करुणा निधि है स्वागतम मंगल करन। शुभ आइए बोले हुए निज दास को चरणों मिले अपनाइए। स्वागत है कई बार आपका। स्वागत है कई बार। स्वागत है कई बार आपका। स्वागत है कई बार। दूर देश से आप पधारे, दूर देश से आप पधारे। सही सही कष्ट या पार आपका।
स्वागत है कई बार, स्वागत है कई बार आपका, स्वागत है कई बार। हृदय बिछा है चरण जमावे, हृदय बिछा है चरण जमावे, रह रही करत पुकार आपका, स्वागत है कई बार, स्वागत है कई बार आपका, स्वागत है कई बार। सेवा हम कछु कर न सकत हैं, सेवा हम कछु कर न सकत हैं, लज्जित ऐ कई बार आपका, स्वागत है कई बार, स्वागत है कई बार आपका, स्वागत है कई बार। अति आनंद भयो हम सबको, अति आनंद भयो हम सबको, पायो दर्श तुम्हार आपका, स्वागत है कई बार, स्वागत है बार आपका, स्वागत है कई बार। दर्शन की बलिहारी गुरु जी तुमरे दर्शन की बलिहारी, दर्शन की बलिहारी गुरु जी तुमरे दर्शन की बलिहारी, तुमरे दर्श से संकट कटत है, तुमरे दरस से संकट कटत है, भरम मिटावत भारी गुरु जी तुमरे दर्शन की बलिहारी, भरम मिटावत भारी गुरु जी तुमरे दर्शन की बलिहारी।
संत स्वरूपी आप कृपा निधि संत स्वरूपी आप कृपा निधि खोलत भरम की वाणी गुरु जी तुमरे। खोलत भरम की वाणी गुरु जी तुमरे। दर्शन की बलिहारी, दर्शन की बलिहारी गुरु जी तुमरे। दर्शन की बलिहारी, जिन्हें दरस सुख दियो दया करे, जिन्हें दरस सुख दियो दया करे। आवा गवन निवारी गुरु जी तुमरे। आवा गवन निवारी गुरु जी तुमरे। दर्शन की बलिहारी, दर्शन की बलिहारी गुरु जी तुमरे। दर्शन की बलिहारी, सुख स्वरूप कबीर कृपा निधि, सुख स्वरूप कबीर कृपा निधि, पुराना परख बिहारी, पुराना परख बिहारी गुरु जी तुमरे दर्शन की बलिहारी, दर्शन की बलिहारी गुरु जी तुमरे दर्शन की बलिहारी। हो गुरु आरती हो आरती गरीब निवाज साहेब आरती ओ आरत दीन दयाल साहेब आरती हो। ज्ञान आधार विवेक की बात शोरत ज्योति जा जाग साहेब आरती हो। आरती गरीब निवाज साहेब आरती हो। आरती करो सत गुरु साहेब की। जहाँ सब संत समाज साहेब आरती हो। आरती गरीब निवाज साहेब आरती हो। दरश परस गुरु चरण शरण भय। दरश परस गुरु चरण शरण भयो। टोट गयो यम जाल साहेब आरती हो। आरती गरीब निवाज साहेब आरती हो। साहेब कबीर संतन के कृपा से। साहेब कबीर संतन के कृपा से। भया ओ परख पर काश साहेब आरती ओ आरती गरीब निवाज साहेब आरती हो। दास जान निज आपनो बिनते सुनिए मोर बिनवत हो कर जोरी। गुरु शरणागति तोर काम क्रोध मद लोभ में नित मैं रहा भुलाए दीन दास प्रभु जानिक। लीजय बंद छुड़ाए मम दृष्टि महामलिन है खान बान के बीच दया करी। मैं हूँ अधम यति काल जाल बहु फेर में, पर मैं निपट गंवार शरण आए की लाज। साहेब लीजे उबार मन वच कर्म गुरु साधु से टूटे नाम मने बंदी छोर या दीजी। वरदान सदा अक्षय साहेब के दरबार में कमी काहू के नाय बंदा मोहि पावन।
चौक चाकरी माय ना गुरोरधिकं तत्त्वं ना गुरोरधिकं तप। गुरु ज्ञानात् परम नास्ति तस्मै सद्गुरुवे नमः। ध्यानमूलं गुरोर्मूर्ति पूजामूलं गुरुपदं मन्त्रमूलं गुरुर्वाक्यं मोक्षमूलं गुरुकृपा। गुरोर्देवो गुरुर्धर्मो गुरुर्निष्ठा परं तप। गुरु परतरं नास्ति नास्ति तत्त्वं गुरु परम। आप लोग बढ़ जाएँ। बंदो मुख पार के से भेट धर हाथ बचन उचार। बंदगी सत्य प्रेम के साथ। साहे बंदगी साहे बंदगी साहे बंदगी। बोलिए सदगुरुदेव की, सदगुरु अभिलाष साहेब की जय, संत समाज की जय, भक्त समाज की जय साई। जो कॉलोनी से जो आए हुए जो सज्जन हैं या माताएँ, उन सभी से निवेदन है कि आप सब भोजन में निमंत्रित हैं। आप लोग साढ़े ग्यारह बजे यहाँ पधारें।